ये कहते थे, अपने बेटे से कहते थे, देखो जाके आर्मी में जाओ, पेंशन मिलेगी, इज्जत मिलेगी, रिस्पेक्ट मिलेगी और देश के लिए तुम जाके सेवा करोगे। रास्ता बंद कर दिया, अग्निवीर लागू कर दिया। अब कहते हैं, अब अगर ये अपने बेटे को आर्मी में भेजना चाहते हैं तो हिंदुस्तान की सरकार इनसे कहती है, देखो तुम्हारे बेटे को हम चार साल के लिए रखेंगे, उसके बाद उसको उठा के बाहर फेंक देंगे, उसको चाइना बॉर्डर पे छह महीने ट्रेनिंग देके खड़ा कर देंगे, चाइना के सैनिक की तीन चार साल की ट्रेनिंग होगी, इसकी ट्रेनिंग छह महीने की, उसकी ट्रेनिंग तीन चार साल की। और फिर कहते हैं भैया देखो आप अग्निवीर हो, अगर शहीद हो गए तो तुम्हें शहीद का दर्जा भी नहीं मिलेगा। कौन लड़ेगा? कौन जाके लड़ेगा? पहले आर्मी के जो सेंटर होते थे भरे होते थे, लाइन लगी रहती थी। आप जाके देखिए आज खाली है, कोई अग्निवीर नहीं बनना चाहता, तो वो रास्ता भी बंद कर दिया। दूसरा रास्ता पब्लिक सेक्टर का था, बीएचईएल, एचएल, वहां पे आपके बेटे जा सकते थे, बेच दिया। किसको बेचा? उन्हीं बाईस लोगों को, उन्हीं बाईस को। पहले हथियार पब्लिक सेक्टर बनाती थी। नैट एयरक्राफ्ट का नाम सुना होगा आपने, पाकिस्तान के खिलाफ जब लड़ाई हुई थी उसने लटा दिया था उनको, वो एचएल ने बनाया था। उनसे सारे के सारे कॉन्ट्रैक्ट लेकर वो उन्हीं बाईस लोगों को दे रहे हैं। अदानी डिफेंस, रिलायंस डिफेंस, उन सबको दे रहे हैं। और जहां भी आप देखोगे, अगर आप छोटे व्यापारी हो, मजदूर हो, किसान हो, आपके सारे रास्ते एक के बाद एक बंद हो रहे हैं। पहले पब्लिक स्कूल हुआ करते, हुआ करते थे, पब्लिक अस्पताल हुआ करते थे। आज अगर आपको चोट लगे लाखों रुपए निकालो, उन्हीं बाईस लोगों के पास जाएंगे। बच्चों के, बच्चों की शिक्षा करवानी है, प्राइवेट कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाओ, मालिकों के नाम देखो, वही बाईस लोग हैं। तो यह मैं आपसे कहना चाह रहा था कि आपको अपने हक की लड़ाई लड़नी है। अच्छा, इस साइड भी देख लेता हूं, सॉरी सॉरी।
गलती की, गलती की, इस साइड भी देखना था। तो ये मैं आपसे कहना चाह रहा था, ये जो एक तरफा काम किया जा रहा है कि सारा का सारा काम 22 लोगों, मैडम ठहर जाइए, 22 लोगों के लिए किया जा रहा है, 50 लोगों के किया, के लिए किया जा रहा है, ये देश के लिए अच्छा नहीं है, इससे देश कमजोर हो रहा है। तो ये, ये मैं आपसे कहना चाह रहा था। आपने इतने प्यार से मेरी बात, बात की और आपने मेरी मदद की, आपको थोड़ा कष्ट हुआ होगा, इसके लिए माफी मांगता हूं। आपको भी कष्ट हुआ होगा, इसके लिए माफी मांगता हूं। धन्यवाद। गले लगिए मेरे से। धन्यवाद।